Hello everyone, this is Shruti and आज हम लोग अपने debenture टॉपिक के कंटिन्यू करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने debentures की थियोरी डिस्कस की थी, तो आज हमें प्रैक्टिकल पोर्शन डिस्कस करना है जिसमें कि हमारा वैसे तो पहला टॉपिक होना चाहिए था issue of debentures at par, but since अब shares, issue of shares at par discuss कर चुके हैं तो debentures at par का अलग से हमें कुछ भी, अ, एक्सक्लूसिवली करने की ज़रूरत नहीं है। मैं एक क्वेश्चन करा देती हूँ issue of debentures at premium, जिससे कि पार वाला ऑटोमेटिकली हम लोग को समझ में आ जाएगा। So let us start with the question. देखिए आपका क्वेश्चन क्या कह रहा है कि Rohan chemicals limited of Mumbai ने इशू किए 10,000 debentures, 8% debentures. तो यहाँ पे ये जो 8% वर्ड है, यहाँ पे इसका ये मतलब है कि इन debentures पे हम लोगों को जो जिसने भी debentures खरीद रखे होंगे उनको 8% discount, sorry, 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 8% interest मिलेगा। ठीक है, जैसे 100 रुपये का एक debenture है तो हर साल debenture होल्डर को 100 का 8%, डैट मीन्स 8 रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा एक debenture पे। और कंपनी ने इशू कितने करे हैं, 10,000 debenture इशू किए हुए हैं। तो एक debenture पे अगर 8 रुपये का मिल रहा है तो 10,000 debentures पे कितना मिलेगा वो हमारा कैलकुलेट हो जाएगा। ठीक है, इंटरेस्ट की अगर हम बात कर रहे हैं तो each at a premium of 10%। अब 100 रुपये का debenture है, 10% के premium पे इशू किया है, तो ये premium अलग चीज़ है। Premium 100 रुपये का 10%, डैट मीन्स 10 रुपये के premium पे इशू किया है। ठीक है, इंटरेस्ट अलग चीज़ है, premium अलग चीज़ है। Premium मतलब कि debenture 100 रुपये का है, लेकिन अगर किसी को कंपनी के debenture खरीदने हैं तो 100 रुपये नहीं, उसको कितने रुपए पे करने पड़ेंगे, 110 रुपये पे करने पड़ेंगे। 100 रुपये की तो फेस वैल्यू और 10 रुपये का premium. पेबल एप्लीकेशन पे 40 रुपीज़ और अलॉटमेंट पे 70। अब देखो अगर शेयर्स आपने किया होगा तो आपको समझ में आएगा कि जब तक क्वेश्चन एक्सक्लूसिवली मेंशन ना करे हम premium को किस पे एज्यूम करते हैं, अलॉटमेंट पे एज्यूम करते हैं। तो एक्चुअली इट इज 70 में क्या है, 60 की फेस वैल्यू है और 10 रुपीज़ का सिक्योरिटीज premium रिजर्व है। और देखो 70 और 40 मिलके बन गए ना 110 रुपये। ठीक है, आपको एंट्रीज पास करनी है। फुली सब्सक्राइब्ड है, फुली सब्सक्राइब्ड मतलब जितने कंपनी ने debentures इशू किए थे उतने की ही हमारे पास एप्लीकेशन आई है और हमारे पास हमें सारा मनी रिसीव हो गया है। तो अब हम सीधे, मैं बुक में से ही करा रही हूँ सोल्यूशन, क्योंकि हम सेम टॉपिक शेयर्स के साथ हम कर चुके हैं, राइट। तो सबसे पहले एंट्री हमारी शेयर्स की तरह होगी, Bank account debit to debenture application. अब शेयर्स में आप शेयर एप्लीकेशन लिखते थे, debenture में आप क्या लिखोगे? एट परसेंट debenture एप्लीकेशन, ये नाम है। जो इंटरेस्ट का रेट होता है वो debenture के नाम के साथ ही इंक्लूड होता है। दस हज़ार debenture थे, फोर्टी रुपीज़ की एप्लीकेशन की मनी मंगाई है, तो ये चार लाख रुपए आपने मंगा लिए। फिर एप्लीकेशन पे आप सिंपल जैसे उसमें क्या करते थे, share application to share capital, इसमें क्या करोगे, eight percent debenture application account debit to eight percent debenture, same चार लाख। फिर नेक्स्ट एंट्री आप अलॉटमेंट की ड्यू करोगे, तो उसमें भी शेयर की जगह आप, आप क्या यूज़ करोगे, शेयर की जगह हम यूज़ करेंगे वर्ड debenture. Debenture allotment कितने रुपए मंगाए हैं, दस हज़ार debenture है, सत्तर रुपए की अलॉटमेंट है, सात लाख रुपए मंगाए। फेस वैल्यू तो साठ रुपए की है, तो साठ से मल्टीप्लाई करा छह लाख। बाकी का क्या है, सिक्योरिटीज premium रिजर्व दस हज़ार इंटू दस कितना हो जाएगा, एक लाख। और फिर इस अलॉटमेंट की मनी हमें आ जाएगी। Bank to debenture allotment eight percent debenture allotment seven lakh rupees. ठीक है, बिल्कुल सेम है शेयर्स की तरह। अगर ये पार पे होते तो सब कुछ सेम होता, बस सिक्योरिटीज premium रिजर्व वर्ड हमको नहीं आता। यहाँ भी सीधे सिक्सटी हो जाता, यहाँ भी सिक्सटी हो जाता, तो इसलिए अलग से पार का हम लोग क्वेश्चन डिस्कस नहीं करेंगे। अब नेक्स्ट हम एक डिस्कस कर लेते हैं issue of debentures at discount. चलिए क्वेश्चन से डिस्कस करते हैं। क्या कह रहा है, सूर्या लिमिटेड ने इशू किए पच्चीस सौ debentures, फिफ्टीन परसेंट debentures. तो अगेन यहाँ पे पंद्रह परसेंट क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है। मतलब अगर मैंने कंपनी का एक debenture खरीदा हुआ है तो मुझे हर साल सौ रुपये पे पंद्रह परसेंट यानी कि पंद्रह रुपये का ब्याज कंपनी को कंपलसरीली पेमेंट करना ही होगा। At a discount of ten percent. Discount of ten percent means दस रुपये, सौ रुपये का debenture था, लेकिन हमें इस टाइम अगर हम खरीदेंगे तो हमें दस रुपये का discount मिल जाएगा। That means actually में हमें कितने, हमें कितने का पड़ेगा वो debenture? Debenture अगर कोई परचेज करेगा तो उसको पड़ेगा नब्बे रुपये का पड़ेगा, जिसमें कि अब पच्चीस रुपये एप्लीकेशन के हैं, पच्चीस अलॉटमेंट के and balance on first call. तो नब्बे रुपये में से पच्चीस और पच्चीस, पचास रुपये तो एप्लीकेशन और अलॉटमेंट के आ गए, तो फर्स्ट और फाइनल कॉल पे कितना बचेगा, फोर्टी रुपीज़। और अगर आपको अलग से क्वेश्चन में मेंशन नहीं है तो हम किस पे एज्यूम करेंगे कि हमने discount कहाँ से पूरा किया, हमने discount पूरा किया है अलॉटमेंट से। तो यहाँ पे इसका एक्चुअली क्या मतलब होगा कि अलॉटमेंट पे आने चाहिए थे पैंतीस, लेकिन हमने दस रुपये का discount दिया है, इसलिए हमारा अलॉटमेंट पे कितना बन गया, पच्चीस रुपये बन गया। सारा मनी हमें मिल गया है। हमारे debentures के इशू पे खर्चा आया है एट थाउजेंड रुपीज़ का, एंड डायरेक्टर्स ने डिसाइड किया है कि वो हर साल एक्सपेंसेस का और discount का वन फिफ्थ राइट ऑफ करेंगे। अब देखो ये नया कॉन्सेप्ट आया है।
देखो क्या होता है ना, जैसे discount है, है तो वो खर्चा, मान लीजिए अब इस पे discount आपका कितना बनेगा, कितने debentures थे आ, आपके debentures थे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड debenture थे, दस रुपये का discount था, आपका discount हो गया total twenty five thousand rupees का, ठीक है। ऐसे ही एक्सपेंसेस आपके टोटल कितने आए, एक्सपेंसेस आपके हैं as per the question, expenses आपके हैं एट थाउजेंड रुपीज़ के, राइट। तो क्या होता है ना, जैसे जो टोटल आपका खर्चा है, टोटल आपका थर्टी थ्री थाउजेंड का खर्चा है, वो खाली पहले साल का खर्चा थोड़ी ना है। मान लीजिए आपके debenture की रिडम्पशन लाइफ है टेन ईयर्स, राइट। मान लो, मान लो debentures दस साल बाद रिडीम हो जाएँगे, तो debenture की लाइफ टेन ईयर्स है। तो हम क्या करते हैं, इस थर्टी थ्री थाउजेंड को हम दस अलग अलग हिस्सों में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो यानी कि हर साल हमने बांट दिया कि हर साल हमारा खर्चा कितने रुपए का आएगा, थर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ का आएगा, ठीक है। मतलब हमने क्या किया, टोटल हमारा जितना भी हमें लॉस हो रहा है या खर्चा हो रहा है वो हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और throughout the life of the debentures, that is जितना भी आपको क्वेश्चन में मेंशन होगा। तो इसमें आपको क्या है, इसमें आपको क्वेश्चन में मेंशन है कि हर साल वन फिफ्थ आप राइट ऑफ कर रहे हो, वन फिफ्थ आप राइट ऑफ कर रहे हो। तो हम इसमें क्या करेंगे, जितना भी हमारा टोटल खर्चा है हम उसका हर साल कितना राइट ऑफ करेंगे, वन फिफ्थ राइट ऑफ करेंगे, ठीक है। ये मैंने बस एग्जाम्पल के लिए बताया है। क्वेश्चन में discount एक्चुअली में पच्चीस हज़ार नहीं है, क्वेश्चन में बीस हज़ार रुपये का है। क्यों? क्योंकि एक्चुअली में एप्लीकेशन आपकी टू थाउजेंड debentures की आई है। ये हम क्वेश्चन से भी डिस्कस कर लेते हैं। देखो हमें क्वेश्चन ही कह रहा है कि application were received for two thousand debenture. बेशक कंपनी ने इशू कितने करे थे, बेशक कंपनी ने इशू करे थे पच्चीस सौ, लेकिन सब्सक्रिप्शन तो केवल टू थाउजेंड debenture के आया है ना, तो हम सभी एंट्रीज दो हजार debentures के हिसाब से ही करेंगे। And it is a case of what, it is a case of under subscription. Under subscription meaning जितने debentures जितने के लिए कंपनी ने बोला इशू करे उससे कम की एप्लीकेशन आई है, ठीक है। तो सबसे पहले एंट्री से हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहली एंट्री हमारी क्या होएगी, जो नॉर्मल शेयर्स में भी होती है, बैंक अकाउंट डेबिट टू कितने परसेंट debenture है, fifteen percent debenture application account, ठीक है। पूरा लिख लेना, बैंक अकाउंट डेबिट दो हजार debenture की एप्लीकेशन आई है एंड एप्लीकेशन पे हमारे कितने रुपए हैं, ट्वेंटी फाइव रुपीज। तो हमारे पास ये कितना हो गया, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज हो गया, राइट। अब नेक्स्ट एंट्री फिफ्टीन परसेंट हम क्या करेंगे, फिफ्टीन परसेंट debenture application को debenture अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे to fifteen percent debenture account. तो ये हमारा हो जाएगा अगेन फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। उसके बाद हम क्या करेंगे, अलॉटमेंट का पैसा मंगाएँगे। अलॉटमेंट का पैसा मंगाने के लिए क्या एंट्री पास करेंगे, fifteen percent debenture allotment account debit To fifteen percent debenture account. अब यहाँ पर आप देखिए debenture अलॉटमेंट में आपने कितने रुपए मंगाए हैं? आपके पास 2000 debenture हैं और अलॉटमेंट पे आपने मंगाए हैं कितने रुपीस? ट्वेंटी फाइव रुपीस। तो आपने मंगाए हैं पचास हज़ार, लेकिन debenture में हम फेस वैल्यू लिखते हैं। फेस वैल्यू कितने रुपए की है? थर्टी फाइव रुपीज़ की, सेवेंटी थाउजेंड। तो बाकी का हमारा क्या हो जाएगा? Discount हो जाएगा। तो हम करेंगे discount on issue of debentures account debit twenty thousand. और अगर वैसे भी कैलकुलेट करना चाहें तो दो हज़ार debenture हैं और ट्वेंटी कितने रुपए का discount है? सॉरी टेन रुपीज़ का discount है। तो ये हो गया ना ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। Premium क्रेडिट होता है, discount हमारा लॉस है तो discount हमारा डेबिट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट में हम क्या करेंगे? नेक्स्ट में हम हमारे को अलॉटमेंट के पैसे आएंगे तो हम उसकी जर्नल एंट्री पास करेंगे। Bank account debit to fifteen percent debenture allotment account. कितने रुपीस आएंगे हमारे पास? हमारे पास आ जाएंगे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। क्यों? क्योंकि हमने एक्चुअली तो पचास हज़ार ही मंगाया ना, बीस हज़ार का तो discount है हमारा। फिर हमारी नेक्स्ट एंट्री ड्यू होगी फर्स्ट कॉल की, तो हम लिखेंगे fifteen percent debenture first and final call account debit to fifteen percent debenture account. Narration और आगे पूरा अकाउंट डेबिट आप लोग को खुद लिखना है। टू थाउजेंड debentures हैं एंड कितने रुपए की एप्लीकेशन है आपकी, कितने रुपए की कॉल है? फोर्टी रुपीज की कॉल है, तो ये आपका हो जाएगा एट्टी थाउजेंड रुपीज। फिर उसके बाद हमारे पास पैसा आ जाएगा हमको कॉल का, तो हम लिखेंगे bank account debit to fifteen percent debenture first and final call account, कितना आ जाएगा? एट्टी थाउजेंड। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि हमारा एक्सपेंस भी हुआ है, तो हम क्या लिखेंगे? Expenses on issue account debit to bank, क्योंकि हमारे पास से पैसा बैंक से जा रहा है। Credit what goes out, real account का रूल लगा और ये नॉमिनल का लगा, debit all expenses and losses, और ये किसका रूल लगा? रियल का, credit what goes out, eight thousand rupees, right. अब क्वेश्चन ने क्या बोला है कि हर साल हम लोग को वन फिफ्थ राइट ऑफ करना है। तो पहले एक बार जर्नल एंट्री देख लेते हैं, राइट ऑफ कैसे करते हैं हम, क्या एंट्री होगी? Statement of P and L, पूरा लिख लेना statement, statement of P and L account debit क्या राइट ऑफ कर रहे हो? एक तो आप एक्सपेंसेस राइट ऑफ कर रहे हो, to expenses on issue account. देखो एक्सपेंसेस यहाँ डेबिट हुआ है तो जब वो राइट ऑफ हो रहा है तो वो क्रेडिट हो जाएगा। ऐसे ही to discount on issue of debenture, ऊपर देखेंगे तो discount आपका क्या हो रहा था, discount आपका डेबिट हो रहा था। अब उसको थोड़ा सा हिस्सा उसमें से आप राइट ऑफ करोगे तो क्या हो जाएगा, वो क्रेडिट हो जाएगा। अब देखो discount कितने का था, discount आपका था ट्वेंटी थाउजेंड का एंड एक्सपेंसेस आपके थे एट थाउजेंड के। तो दोनों का अगर आप वन फिफ्थ निकालो, discount का वन फिफ्थ कितना आएगा, फोर थाउजेंड एंड एक्सपेंसेस का वन फिफ्थ कितना आएगा, सिक्सटीन हंड्रेड। तो आपने क्या किया, एक्सपेंसेस राइट ऑफ करे कितने के, sixteen hundred, discount write off करा फोर थाउजेंड का। टोटल इस साल आपने पी एंड एल से कितना राइट ऑफ करा, फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज का। और यही वाली एंट्री आपको हर साल एवरी ईयर आपको करनी पड़ेगी। और ये टोटल इन टोटलिटी आपके कितने साल, देखो हिसाब लगाओ, इन टोटलिटी आपके पांच सालों में ये आपके राइट ऑफ हो जाएगी, क्योंकि हम हर साल पांचवा हिस्सा राइट ऑफ कर रहे हैं। तो टोटल अगर हम हर साल पचपन सौ रुपये राइट ऑफ करते चलेंगे तो हमारे को टोटल पांच सालों में हमारा टोटल अमाउंट राइट ऑफ हो जाएगा। ठीक है, पार की एंट्रीज बिल्कुल सेम होती है, इसलिए मैंने पार का क्वेश्चन अलग से डिस्कस नहीं करा है, बट आप लोग इसको प्रैक्टिस कर सकते हो। तो आज हमने किया issue of debentures at par, issue of debentures at premium and issue of debentures at discount, जिसमें कि discount का टॉपिक हमारा थोड़ा सा न्यू था। Thank you so much for watching.